हर ताली का तीज वर्त की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हर ताली का तीज वर्त की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं प्रेय भक्तों बड़े प्रेम से बोली माता पार्वती कीजै आशु तोश बाबा भोले नाथ कीजै गणपती लंबोदर भगवान कीजै हमारे हिंदू धर्व में बहुत से ब्रत, त्योहार, बरी श्रधा वप्रेम से रखेवा मनाय जाते रहे हैं मन चाहा पती पाने की इच्छा से हर्ताली का ब्रत और तो द्वारा रखा जाता है भगवान भोले नाथ की क्रिपा बरसते ही, माता पार्वती की तर ब्रत रखने वाली का सपना पूर्ण होते देर नहीं लगते कई ओरती तो निर्जला रहकर भी ये ब्रत धारण कर लेते हैं अश्व में यग्य जैसा फल देने वाला ये ब्रत अगले पिछले सब पापों से मुक्त कराने वाले ब्रत की छोटी सी गाथा आप सभी भगतों को सुनाने जा रहे हैं तो प्रेम से बोले भगतों बाबा भोले नाथ की जैए मन चाहावर मिल जाएगा गन्या करे अरदास तीन लोग का स्वामी भोला पून करतास लंबी आयों चाह सुहागन अपने साजन की व्रत द्वारा करती है वो पूजा भगवन की कई और तेने जल रहकर गत निभाती है पारवती के जैसे वो श्व लोग को जाती है व्रत कथा के सुनने से ही कट जाते है पार अश्व मेग लग जैसा फल हो करती है जो जात ऐसे व्रत ही अगले पिछले पाप मिटाते है पावन कथा सुनाते हैं जिसकी करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिव शंकर भगवाल तेरी माया बड़ी महाल एक छोटी सी कथा सुनाओ पून्य मिले अपाल एक दन पहुँचे मुनी नारत जी हिमाले के द्वार बोल हिमाले आओ मुनी जी कैसे आए हो तुम तो संदेशा देती हो क्या संदेश लाए हो नारत बोले ध्यान लगा कर सुनना है मिर राज खबर सुनाने आया हूँ मैं बड़ी हिरो चक आज आपकी कन्या कई वर्षों से कर रही तब कठो तब से दूजा रास्ता नहीं है सत्य का कोई आज तार्वति से वेश्नों जी विवाह करना चाहते हैं पावन कठा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कठा सुनाते हैं ये शिव शंकर भगवाल तेरी माया बड़ी महाल ये शिव शंकर भगवाल तेरी माया बड़ी महाल ये शिव शंकर भगवाल इसलिए मैं आपकी इच्छा जानने आया हूं यही संदेश है बड़ी पास में जो मैं लाया हूं मुझको नहीं आपती कोई करे हिमाले हां विश्णों से जानारद बोले बेशक करो विवा पारवती को पता चला के ऐसी है कुछ पास सोचे मैं तो प्राण त्याग दूँ ऐ सबने मिरे सास पारवती की एक सखी ने आकर दे सलास शिवशंकर कातब करने को जंगल में तू जा उस जंगल में ढूंडे से भी ढूंड न पाते हैं आवन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं एशिवशंकर भगवार तेरी माया बड़ी महार तेरी माया बड़ी महार एशिवशंकर भगवार प्रिय भक्तों अपनी सखी की बताय हुए समाधान अनुसार माता पार्वती घर से दूर एक जंगल में नदी किनारे गुफा में भोर तब करने लगी राजा हिमालाई ने तो नारत्मुनी को विश्णु से विवाह की सहमती भी दे दी थी राजा हिमालाई ने बहुत खोजबिन की परंतु पार्वती को खोज नहीं पाएं शिव मंतर का जाप करते करते पार्वती ने बहुत समय गुजार दिया अब खाना पीना भी छोड़ दिया था भादू महिना आया तब शुपल पक्ष की तिर्तिया के दिन उपवास व्रत रखा शिवलिंग पूजन किया भोली नाथ को चल कर आना पड़ा तो प्रेम से बोलिये भक्तों भगवान भोले नाथ हिकी जैए उस चंगल में अपने सखी संग पहुची पारवति नारद वाली बात इस चिन्दित मन में परमसति बड़ा भयानक बड़ा ही गहरा चंगल था घन भोल लगा समाधी शिवशिव रटति करती तप कठों पारवति तो चली गई है हो करके नाराज हिमाले तो मुच्चत हो गए जब जाना ये राज बचन भंग की चिन्ता में हिमाले हो गए थे चिन्ता होती चिता समान आधे हो गए थे अब क्या होगा कैसे होगा येतन बताते हैं आवन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे शिव शंकर भगवाल तेरी माया बड़ी महाल ए शिव शंकर भगवाल पारवती के खोज में लग गये कर्म चारी सारे खबर कोई भी लगा न पाए सारे ही भारे एक नदी के तटप सती जप रही शिव काना दिन देखे ना रात तपस्या करती सुब हो शां एक गुफा में बिता रही थे पारवती दिन राज मन मंदिर में बसा लिये थे शंकर भोले ना भाद शुक्ल तृतिया के दिन किया गत उपवास शिवलंग पूजन रात जागरण शत्धा ववेश्वास पारवती के मन की शंकर जाने ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे शिव शंकर भगवार पेरी माया बड़ी महार पेरी माया बड़ी महार ये शिव शंकर भगवार पारवती पर दसन्य होकर आएं भोले लात विवाह तुम्हारा होगा सती केवल मेरे साथ अर धांगिनी तो पारवती को किया तभी स्विकार इतना कहकर के लाश को भोले गए पधार छोड़ रही थी पूजा समगरी नदी में प्रातहतार उसी जगह पे आए हिमाले मन में बड़े सवार यहाँ पे कैसे आए पुत्री कहे हिमाले बार तुम जो मेरा देने लगे थे विश्णु जी को हार बात सुनी जो राज हिमाले चौक से जाते हैं भावन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए शिव शंकर भगवाल तेरी माया बड़ी महाल ए शिव शंकर भगवाल पारवती को अब तो हिमाले घर में ले आए बोले वैसा ही हो बेटी जैसा तुँ चाहें भोले के संग पारवती का विवा रचाया था शात्र विधी से विवा हुआ ये ही चाहा था सखिद्वारा हरी जाने पर हरिकाले का ना दत बड़ा ही पावन है ये बिगड़ बनाए का शद्धा से जो गत करेगे दुनिया में जो नारी अचल सुहाग मिलेगा उसको सुख भोगेगे भारी आरवती को भोले ऐसी बात बताते हैं आवन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिव शंकर भगवार तेरी माया बड़ी महार ये शिव शंकर भगवार जो भी नारी दत में शिव का पूजा कर लेगी उसकी नई आभव सागर से पार उतर लेगी भोले बोले फल में दोंगा मन वांचत अपने आप व्रत वाली का भाग जाग नहीं रहे कोई पार तब से ही इस व्रत की है कथा ये प्राची व्रत को करने वाले औरत दिन रहे नागी भागो शुक्ल तृतिया को ये रखा जाता है खस्त नक्षत्र में तो महत्व बड़ा कहलाता है इस भल दाई व्रत को मानुश कश्ट से करते हैं भावन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे शिव शंकर भगवाल तेरी माया बड़ी महाल ये शिव शंकर भगवाल पीज पर्व सब कर सकते हैं ये वत हैं महाल किसी पवित्र नदी सरुवर में करती हैं स्नात तेल के पत्तों से वो अपना सिर को भिगोती हैं तृतिया के दिन महंदी रचाते बड़ी खुश होती हैं सुन्दर सोहन वस्त्र पहन के शिव का करती ध्यार नेजल रहकर गीतो रत का लिखाव देव ध्यार पहले करनी होती है शिव गौरी के पूजा विन विन आशक गणपति जी भी देव संग दूजा ऐसे रत ही सोय भाग पिर से जगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिव शंकर भगवाल तेरी माया बड़ी महाल धर के लेके पत्तों से ब्रत में सजता हैं स्तंभ बनाकर सोहन मंडप तोरन बनता हैं शंकर पारवती के मूरती सजाई जाती हैं दिन का समय करके भजन गुजारा जाता हैं आठ उतारे शिव जी को पुकारा जाता हैं ब्रामण अथवा पुरोहित को भोजन करवातें देखे दक्षण पंडित जी से आशरवाद है पातें कमल सिंग तिजवरत कथा से यह बत लाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिसके करने से मन भावन पती मिल जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिव शंकर भगवाल तेरी माया बड़ी महाल प्रेय भक्तों बाबा भुलेनाद से विवाह की स्विकृति पाकर पार्वती चिंता मुक्त हो गई एक रोज राजा हिमालय खोज कर उसे घर ले आए शास्त्र विधी अनुसार बाबा भुलेनाद के साथ पार्वती का विवाह किया गया हर तालिका व्रत की कारण मन चाहा पती प्राप्त करने में देर तो लगी पर इच्छा पोर्ण हो गई भक्तों तब से ही इस व्रत की व्रथा चली आ रही है भादो महीने की शुक्लित्रतिया को औरते इस व्रत को रखकर अपनी मन की मुरादे पूरी करती है तो प्रेम सी बोली भगतों बाबा घोले ना थिकी जै